हाँ जी Student, आज हम टेंथ क्लास के सब्जेक्ट साइंस की chapter number three metal and non metal के पार्ट फर्स्ट मीन्स ये आपको फर्स्ट Video है इस चैप्टर की बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हमें मेटल और नॉन मेटल के बारे में पता होना चाहिए। मेटल के बारे में प्रॉपर्टीज ऑफ मेटल, ये इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज है बेटा। केमिकल हम नेक्स्ट Video में करेंगे। अगर आपको क्वेश्चन पेपर में आएगा फिजिकल प्रॉपर्टीज़ तो आपने फिजिकल बतानी है, अगर आपको केमिकल आएगा तो आप केमिकल प्रॉपर्टीज़ बताओगे। आज हम ओनली फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पढ़ेंगे। First, these are lustrous in nature. Lustrous means चमकदार, शाइनी सरफेस, कि इनका जो सरफेस होता है वो चमकदार होता है, जैसे गोल्ड, सिल्वर, सोना चांदी आपने देखा होगा कि चमकदार होते हैं। Hardness, these are generally hard, ये ज़्यादातर हार्ड होती है, जैसे लोहा, तांबा। Except, except means sodium, potassium, lithium, इनको छोड़ के, सोडियम, पोटाशियम और लिथियम को छोड़ के ये इतनी कुछ सॉफ्ट मेटल होती है कि इन्हें चाकू से भी आसानी से काटा जा सकता है। सभी मेटल जो हार्ड होती है, लेकिन सोडियम, पोटाशियम और लिथियम सॉफ्ट मेटल होती है। आपको अगर क्वेश्चन आ जाता है name one metal which easily cut with knife, तो आप क्या लिखोगे? Sodium. State, these are solid in state, ये सॉलिड अवस्था में पाई जाती है, लेकिन मरकरी, जो मरकरी है वो लिक्विड अवस्था में even at room temperature, room temperature में भी वो लिक्विड अवस्था में रहेगी। जो हम ये कहाँ पे पाई जाती है? थर्मामीटर। जब आपको कभी फीवर हुआ हो तो आप चेक करते हो तो आप थर्मामीटर में एक वाटर टाइप लिक्विड देखते हो, वो क्या होता है? मरकरी। ठीक है, मरकरी है तो बेटा वो मेटल है, लेकिन वो पाई किस अवस्था में जाती है? लिक्विड स्टेट में। वैसे बाकी जो है मेटल्स जो होती हैं वो कौन सी स्टेट में होती है? सॉलिड स्टेट में। आगे मेरे पास आ गया malleability. Malleability means metals can be beaten into thin sheets, कि मेटल को हथौड़े से पीट के उनकी चादरें बनाई जा सकती है, जैसे सोना और चांदी। सोने चांदी की चादरें बनाई जा सकती है, तभी तो इनके गहने बनाए जाएंगे।
नेक्स्ट मेरे पास आ गया ductility. Metals can be drawn into wires. इनके हम तारों में भी बदल सकते हैं इनको, जैसे तांबा, एल्यूमिनियम। आपने देखा होगा जो तारे हैं उनके ऊपर प्लास्टिक की लेयर चढ़ी होती है, जब उन प्लास्टिक की लेयर को उतारते हैं तो नीचे से तांबे की तार निकलती है। Conductor of heat, conductor of heat and electricity, कि ये गुड कंडक्टर होती है हीट और इलेक्ट्रिसिटी की। तांबे की जो तारें बनाई जाएंगी, ठीक है, आप देखोगे कि उसमें से जो इलेक्ट्रिसिटी ईजिली पास हो जाती है। और जब कोई हमने सब्जी वगैरह, चाय वगैरह कुछ भी बनाना हो तो उसके लिए हम सिल्वर के बर्तन का यूज़ करते हैं। क्यों? क्योंकि these are good conductor of heat. Melting and boiling point, M P means melting point, B P means boiling point. इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट जो है वो ज़्यादा होता है। लोहे को अगर पिघलाना हो तो ये नहीं होता कि आप उसको आसानी से उसके ऊपर रख दो गैस के ऊपर तो पिघल जाएगा, उसके लिए हमें हाई टेम्परेचर की लोड होती है। नेक्स्ट आ गया सोनरस। सोनरस होती है मीठी आवाज़। जब धातुएं, जब मेटल जो है किसी हार्ड सरफेस के साथ स्ट्राइक करेगी तो वो एक मधुर आवाज़ उत्पन्न करती है। जैसे कि मंदिर के ऊपर बेल्स लगी होती हैं, ठीक है, हम मंदिर जाते हैं तो बेल को बजाते हैं तो उसमें से प्यारी सी आवाज़ जो है वो आनी शुरू होती है। घर में हम फेंगशुई बेल्स लगाते हैं तो उनके द्वारा भी क्या होती है, आवाज़ आती है, उनके द्वारा भी आवाज़ आनी शुरू हो जाएगी, वो भी क्या होगी, Metals हमारी। ये हमारी सारी थी फिजिकल प्रॉपर्टीज मेटल की। आगे हम पढ़ेंगे non metals, physical properties of non metal. They do not have shiny surface. इनका जो सतह है वो शाइनी नहीं होती, एक्सेप्ट आयोडीन, आयोडीन को छोड़ के। अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाए कि किसी एक नॉन मेटल का नाम बताओ जो लस्ट्रस हो, तो हम क्या लिखेंगे, iodine. Soft, these are generally soft, ये ज़्यादातर सॉफ्ट होती हैं, एक्सेप्ट डायमंड, डायमंड को छोड़ के। State, these are in solid and gaseous state, ये सॉलिड और गैस स्टेट में पाई जाती हैं, एक्सेप्ट ब्रोमीन, ब्रोमीन को छोड़ के, क्योंकि ब्रोमीन हमें लिक्विड स्टेट में मिलती है। है तो ये नॉन मेटल, लेकिन ये लिक्विड स्टेट में होगी। आगे आ गया non malleable. These are non malleable means इनकी शीट्स नहीं बनाई जाती। क्यों? क्योंकि जब इनको हथौड़े से पीटेंगे तो ये टूट जाएंगी। नॉन डक्टाइल, ये नॉन डक्टाइल, इनकी तारें भी नहीं बनाई जा सकती। ये हीट और इलेक्ट्रिसिटी की पुअर कंडक्टर होती है कि इनमें से हीट और इलेक्ट्रिसिटी ईजिली नहीं पास होगी। इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट भी काफ़ी ज़्यादा लो होता है। Sonorous, these are non sonorous in nature, कि ये किसी पदार्थ से टकराने पर मीठी आवाज़ पैदा नहीं करते।
आगे आपको कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं जिनके आंसर आपने मेरे नंबर पे सेंड करने हैं। Name one non metal which is lustrous in nature. Difference between metal and non metal, physical properties बतानी है। Difference between malleability and ductility. Name a metal easily cut with knife. Dash non metal is in liquid state. कौन सी नॉन मेटल लिक्विड स्टेट में होगी? ओके।